कितने दिनों बद तेरे हाथों से खाया है मा, बहुत अच्छा लगा मुझे, आ जाया है असली स्वाद खाने में, बता है मा, तेरे हाथों से तो चावल में भी रोशुगुलों का स्वाद आता है, अच्छी है दुकामा, मेरी बहुत मदद करती है तू, बहुत खुश हुए आपर, बहुत खुश बहुत खुश बहुत खुश बहुत खुश, शत्ति, कैसे माँ हूँ मैं तेरी इसी खुशी को ग्रहन लगाने जा रही हूँ मुझे माफ कर देना दुका मा छोटी मालकिन तुझे पते ये कौन है भारी बाबू भारी बाबू नहीं विहारी बाबू वही तो कहा भारी बाबू तु सोच रही होगी मैं भारी बाबू किसलिये कह रही हूँ ये थोड़ेНеहीं, थोड़ेने, तो ज्दाद्र ही नारी है, पर ऐसा नहीं है, मैं भारी बाबु, इसलेगों कहती हूँ हैं, क्योंकि ज़र के सारे भारी काम यही करते हैं, पूरी दुनिया के सब से भारी, सब से भारी काम है और इह reden जी नुकाम के लिएक है अटेbbe बहुरानी जी के सामने बोलना अंपने सामने किस्व को बोलने कहां देती हैं अईसे वी यह जैसे तईसे कैसे ही करके अपनी बात मनवा करके यह रहती है हम ने तो मान ही लिया है कि हम भिहारी बाबू नहीं हम तो भारी बाबू है अरे इस से पहले कि हम भूल जा है हम किस काम के लिए आये हैं हम बता ही देते हैं माता जी आपको बड़े मालिक बुलवाए हैं ती लोचन बाबू चल मैं भी चलते हो तेरे साथ नहीं, तू अपने कमरे में जा, मैं जल्दी लौड कर आऊंगी, जा सामान बांद लिया अपना और बॉन्दित्था का बेल गाली कितने बज़े बुलबा दें अपसे हम दोनों पती बाबु के बाड़ी में मज़े से एक साथ रहेंगे, एक दम खुश-खुश, है न मा क्या हुआ साप सूंगया क्या चुप क्यों हो, याद है न क्यों बुलवाया है तुम्हें यहां हमने जितना आपने कहा था उतना ही पानी पिया है मैंने पती बाबु शती यह तो बहुत अच्छी बात है बॉन्दिता पती बाबु धन्यवाद तुमने मेरी बात सुनी इसके लिए धन्यवाद कहना पड़ेगा मुझे बॉन्दिता ओहो आपको नहीं कहना है धन्यवाद तो बॉन्दिता कह रही है आपको अच्छा और बॉन्दिता मुझे धन्यवाद क्यों कह रही है मेरे मा को लेकर आए ना आप मेरे पास बहुत कुछ युम मा से मिलकर अगर आप कहेंगे देखूंगी भी नए पानी और रोश्य गुल्लों को बहुत अच्छा लगा सुनकर की खुश हो तुम और भी अच्छा लगेगा मुझे अगर आप भी खुश आएंगे मेरी तरह याद है ना मैंने तुम्हें क्या बोला था तुम्हारे गाओं आके तुम्हारी बेटी के फविश्य के बारे में जानती नहीं थी कि तुम्हारी बेटी अशुद्ध है पीशी इसने फिर से बिस्तर गिला कर दिया मैं बिस्तर पदल लेती यह तो आप कर रही है खल जब ससुलाल चली जाएगी तब उसकी ये गीले पोत्रे कौन साब खरेगा जान पूच के हमारे सिर पे मर दिया उसे उसकी कमदोरी चुपा ली हमसे अंदाजा है तुम्हें? कितना बुरा असर पड़ा है निरुद्ध के जीवन पे? अरे नर्क बन चुकी है उसकी और हमारे पुरे परिवार के जिंदगी तुम्हें लगता है कि इस समस्या के साथ रॉय चौद्रियों की बहु बनाए रखेंगे हम उसे? बिल्कुल नहीं! तो जब तक उस लड़की की समस्या दूर नहीं हो जाती हम उसे अपनी हवेदी में नहीं रहने देंगे! रही जाओ अपनी बेटी को अपने साथ वापस! सुना! ऐसे नहीं कहिए जमींदार बाबू और क्या कहेंगे जमाई बाबू से? मैं जानती हूँ वो कभी नहीं चाहेंगे कि बॉन्दीता वापस आजाए बॉन्दीता के जिमिदारी का वचल लिया था उन्होंने मैं जानती हूँ वो कभी उससे पीछे नहीं हटेंगे थोड़ी समय हुआ है उनसे मिले हुए पर इतना तो जान चुकी हूँ कि वो जो कहते हैं वो करके दिखाते भी है हाँ इसलिए हम लोगों का फर्ज बनता है कि हम उसे सही रह दिखाएं हम जानते हैं वो तुम्हें बहुत मानता है तुम्हारी सुनता है हम से लड़कर जब तुम्हारे पास गाउं गया था तुम्हें लेने के लिए तो तुम्हारे समझाने पर ही बिना तुम्हें लिए वापस आया था इसलिए इस बार भी तुम्हें ही समझाना है अनिरुद्ध को और किसी भी थरा एक आदशी से पहले अपनी पेटी को वापस लेके जाना है किन्तू, किन्तू, परंतू, अपितू ये सब नहीं जानना है अमे एक बाद भोलू, अब आप दिन राट चिंटा नहीं करेंगे मेरी अब रात रात वो भूपू लगाकर जगाने की जरूरत नहीं है मुझको अराम से सो सकते हैं आप अब सुबा सुबा उठकर मेरी गंदी चदर साफ नहीं करने पड़ेगी आपको अच्छा तो ये सब काम मा से करवाओगी क्या मा क्यों करेगी मैं तो कहती हूँ अब इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी मा आ गई है ना वो सब ठी कर सकती है मेरी हर परिशानी का इलाज है उसके पास अच्छा सुनो बंधा मा को ना मा को बता दिया है मैंने सब पती बाबू और मा ने कहा है कि सब ठी कर देगी वो अच्छा सुनो बंधा पता दिया है